हेलो दोस्तों, तो आज आपको यकीन हो जाएगा कि आप अपनी आंखों पर एक बार में भरोसा नहीं कर सकते। कुछ चीजों को आपको एक नजर और देखना होगा। दिमाग को हिला देने वाले optical illusions देखने के लिए तैयार हो जाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ क्या हो रहा है आप यही सोच रहे होंगे, यहाँ ये काले काले बॉल्स क्यों हैं? क्या आप भी इसके पीछे का मतलब सोचने की कोशिश कर रहे हैं? लेकिन ये इतना आसान नहीं है। अगर आपको इस आर्ट को समझना है तो आपको इसे एक स्पेसिफिक डायरेक्शन से देखना होगा। बाय the way, ये सिर्फ पॉइंट से ही नहीं किया जाता। चलिए हम आपको कुछ और ऐसे ही illusions दिखाते हैं, जैसे कि यहाँ आप कुछ लटके हुए गोल्डन बूट्स देख रहे होंगे, लेकिन अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो इसमें एक खिलाड़ी का फिगर है। अब आप इसे ही देख लीजिए, ये नंबर चौबीस बनाया गया है, जो कि एक बास्केटबॉल प्लेयर कोबी ब्रायंट की याद में बनाया गया है, जो कि हाल ही में एक प्लेन क्रैश में मारे गए थे, और ये सारी ही उनकी ही तस्वीरें। यहाँ आपको स्क्रीन पर कुछ सीट दिख रहे हैं, तो क्या आप बता सकते हैं कि इनमें से कितने सीट्स असली हैं? चलिए जरा दिमाग पर जोर डालिए। चलिए अब हम ही आपको बता देते हैं। ये देखिए, तो क्या आपने सही अंदाजा लगाया था? हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। चलिए हम आपको एक और मौका देते हैं। यहाँ पर आपको कुछ पेन्स दिख रही हैं और इसमें से आपको बताना है कि कौन सी पेन असली है और कौन सी ड्राइंग। चलिए थोड़ा सा दिमाग दौड़ाइए, आप ये कर सकते हैं। अब ये मत कहिएगा कि इसमें भी आप गलत हो गए। चलिए एक आखिरी बार फिर से ट्राई करते हैं। आपको स्क्रीन पर कुछ बॉल्स दिख रही हैं, लेकिन आपको बता दें कि इसमें से कुछ बॉल्स असली नहीं हैं। आपको बताना है कि कौन सी बॉल असली है। जरा गौर से देखिए। दोस्तों, अफसोस करने की जरूरत नहीं है, वाकई में ये काफी मुश्किल था। जिस जीनियस ने इसे बनाया था उसने बॉल पर अपना रिफ्लेक्शन भी पेंट किया था। वाकई में ये काम काबिले तारीफ है। लगता है ये ट्रेन काफी टाइम से यहाँ खड़ी हुई है क्योंकि इस पर काफी पेंटिंग की गई है। लेकिन आपको बता दें कि ये कोई असली ट्रेन नहीं है, बल्कि एक छोटा सा घर है जिसे एक फेमस स्ट्रीट आर्टिस्ट ने बनाया है। अब आप अपनी स्क्रीन पर कुछ बलून्स देख रहे हैं और इन्हें देखकर आपका भी मन कर रहा होगा कि आप कोई नुकीली सी चीज लें और इन्हें फोड़ दें। लेकिन अफसोस की बात है कि आप ऐसा नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये कोई असली बलून नहीं बल्कि सिर्फ थ्री डी आर्ट है। चलिए हम आपको ऐसी कुछ और तस्वीरें दिखाते हैं। वाकई में ये काफी खूबसूरत है और हमारे जैसे आम लोगों के लिए इसे बनाना नामुमकिन है। इन अमेजिंग आर्टिस्ट के लिए एक लाइक तो बनता है। इस वीडियो में आप कुछ जानवरों की तस्वीर देख रहे होंगे, लेकिन आपको बता दें कि ये कोई जानवर नहीं है बल्कि ये इंसान है। क्यों चौंक गए? दरअसल इन पर इस तरीके से पेंट किया गया है कि एक जानवर की तरह दिख रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि अब आप ये जानना चाहते होंगे कि ये अमेजिंग काम आखिर किस महान इंसान ने किया है। तो हम आपको बता दें कि इस आर्ट को इटली के महान आर्टिस्ट जोहानस ट्योटर ने बनाया है और वो ये सब फोटोशूट्स, वीडियोस, परफॉर्मेंस और भी कई चीजों के लिए करते हैं। ट्योटर का नाम इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है और ये वर्ल्ड बॉडी पेंटिंग चैंपियनशिप दो हज़ार बारह में जीते भी थे। जब उनसे पूछा गया कि आपके काम में सबसे मुश्किल चीज क्या है तो उनका जवाब था टाइम। उन्होंने बताया कि बॉडी पेंट करने में जितना टाइम और पेशेंस लगता है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और सबसे चुनौती भरा टास्क भी।
सच में दोस्तों इनका काम काबिल तारीफ है। तो आपको इनकी आर्ट कैसी लगी हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए जी टू फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर दें।